नमस्कार। अगर हम भारत की राष्ट्रवाद की बात करते हैं तो हम यह पाते हैं कि भारत की राष्ट्रवाद की एक मुख्य कहानी है, मुख्य धारा की कहानी है और उस मुख्य धारा की कहानी में महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू और उसके साथ साथ कई अन्य महान विभूतियों को स्थान मिला है। और वो एक कहानी जब आगे बढ़ती है तो उस कहानी में कई अन्य नायक भी शामिल होते जाते हैं, कई अन्य किरदार भी शामिल होते जाते हैं। तो अगर हम अपने स्कूल की किताबों को याद करें तो उसमें हम भगत सिंह के बारे में भी पढ़ते हैं, सुभाष बोस के बारे में भी पढ़ते हैं, एक समय के बाद सावरकर का भी उसमें जिक्र आता है, मोहम्मद अली जिन्ना की भी कहानी उसमें सामने आती है। बाद के समय में जब दलित बहुजन चेतना का उभार हुआ तो दलित बहुजन नायकों को भी उस कहानी में स्थान दिया जाने लगा। लेकिन अगर हम आदिवासी समाज के नायकों की बात करें तो हम यह पाएंगे कि आम तौर पर उन्हें बहुत कम स्थान मिला है या नहीं मिला है। आ, हम अक्सर यह पढ़ते हैं कि अंग्रेज़ों के शासन के समय सबसे ज़्यादा बगावत, सबसे ज़्यादा विद्रोह आदिवासी इलाकों में हुए और उसके बाद हमें यह भी जानकारी मिलती है कि उसमें से एक बड़ा विद्रोह जो था वो बिरसा मुंडा का विद्रोह था, जिसके बाद अंग्रेज़ों को छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट जैसे कानून बनाना पड़ा, जिसमें कि उन्होंने छोटा नागपुर इलाके में स्थानीय समुदायों के लोगों को, यानी कि आदिवासियों के अधिकारों को स्वीकार किया, वहाँ के जंगलों पर और जंगलों के संसाधनों पर, वहाँ की भूमि पर। लेकिन आज PARAKH के इस अंक में मैं आपके सामने एक दूसरे आदिवासी नायक की कहानी प्रस्तुत करने की कोशिश करूंगा। यह आदिवासी नायक आ, सिर्फ आदिवासी क्षेत्र में पैदा ही नहीं हुए, बल्कि वो वहाँ से आगे बढ़ते हैं, वो ऑक्सफोर्ड जाते हैं, उन्होंने दुनिया की ख्याति लब्ध विश्वविद्यालय में पढ़ाया, वहाँ अध्ययन भी किया और किसी दूसरे देश में जाकर उन्होंने अध्यापन का काम भी किया। उससे भी बड़ी बात यह है कि वो हॉकी के भी बड़े खिलाड़ी थे। PARAKH के आज के अंक में हम Jaipal Singh Munda की बात करेंगे। मेरी कोशिश यह होगी कि आज की इस पूरे एपिसोड में मैं आज़ादी से पहले के दौर में Jaipal Singh Munda के जीवन और उनकी राजनीति के बारे में आपको कुछ बातें बताऊं और उसके एक अगले अंक में हम यह कोशिश करेंगे कि आज़ादी के बाद के दौर में Jaipal Singh Munda ने किस तरीके के कार्य किए और उनकी राजनीति से किस तरीके के सूत्र निकलकर सामने आते हैं, उस पर हम आगे की बातचीत करें। अगर हम Jaipal Singh Munda के आरंभिक जीवन की बात करेंगे तो हम यह पाएंगे कि असल में उनकी ज़िंदगी एक आम आदिवासी युवा की तरह ही थी और कुछ संयोगों के कारण उन्हें ऑक्सफोर्ड जाने का मौका मिला और उसके बाद वहाँ पर उन्होंने अपनी प्रतिभा के कारण हॉकी के खेल में अपना नाम स्थापित किया।
JAIPAL SINGH का जन्म 1903 में हुआ माना जाता है। 3 जनवरी 1903 को उनकी जन्मतिथि पता नहीं थी, बाद में 3 जनवरी मान ली गई। इस दौर में जब उनका जन्म हुआ उस समय खूंटी, जो कि आज एक अलग ज़िला है, वह रांची ज़िले का एक थाना हुआ करता था और वहाँ पर टकरा पाहन नामक स्थान पर JAIPAL SINGH का जन्म हुआ। इनके पिता का नाम अमरू पाहन था और इनका आरंभिक नाम प्रमोद पाहन था, जो कि बाद में बदलकर जयपाल कर दिया गया। और इनके अन्य बड़े भाई बहन भी परिवार में थे। इनके पिता ने 1910 में इनका नामांकन रांची के संत पॉल स्कूल में करा दिया और वहीं पर 1919 में जो वहाँ के प्रिंसिपल थे फादर कासग्रोव, जब वो अवकाश प्राप्त करके रिटायर होकर वापस इंग्लैंड जा रहे थे तो उन्हें JAIPAL SINGH MUNDA की प्रतिभा से इतना वो प्रभावित हुए थे कि उन्होंने फैसला किया कि वे JAIPAL SINGH को अपने साथ लंदन लेकर जाएंगे ताकि वो आगे की शिक्षा हासिल कर पाएँ। JAIPAL SINGH जब लंदन जा रहे थे उसके पहले ही उन्हें ईसाई धर्म में दीक्षित कर दिया गया था। कासग्रोव की यह मंशा थी कि वे JAIPAL SINGH को पादरी बनाएं। हालांकि जब 1919 के बाद JAIPAL SINGH लंदन चले गए तो उन्हें यह पादरी बनने का विचार बहुत आकर्षक नहीं लगा और उन्होंने अब कुछ समय तक पादरी बनने का प्रशिक्षण भी लिया, लेकिन फिर से वो सामान्य शिक्षा में वापस आ गए। हॉकी खेल में उनकी काफ़ी रुचि थी और इसके कारण से वो इस खेल में आगे बढ़ते गए। 1928 में जब एम्स्टर्डम का ओलंपिक हुआ तो भारतीय टीम की कप्तानी की जिम्मेदारी JAIPAL SINGH को दी गई। JAIPAL SINGH ने इस पूरे खेल में अद्भुत प्रदर्शन किया। हालांकि फाइनल में जिसमें कि भारत जीता था उसमें JAIPAL SINGH किन्हीं कारणों से टीम का हिस्सा नहीं थे, उन्हें कुछ चोट लग गई थी, लेकिन एक कप्तान के रूप में भारत को पहला हॉकी का स्वर्ण पदक दिलाने में JAIPAL SINGH की अद्भुत भूमिका रही और उसके बाद उनका काफ़ी नाम हो गया। एक महत्वपूर्ण बात है जिसे हमें याद रखने की ज़रूरत है, वह यह कि JAIPAL SINGH ने अपने नाम के साथ मुंडा तब तक नहीं जोड़ा जब तक वो राजनीति में नहीं आए। शायद उन्हें इसका एहसास था कि अगर लोगों को, विशेष रूप से हिंदुस्तान के उच्च वर्ग के लोगों को यह पता चल जाता है कि वो एक adivasi हैं, क्योंकि JAIPAL SINGH कहने से कई बार राजपूत या किसी अन्य जाति का आभास भी होता है, तो उन्हें यह लगता था कि उनके साथ भेदभाव होगा, तो लंबे समय तक उन्होंने अपने नाम के साथ मुंडा शब्द को नहीं जोड़ा। बहरहाल जब वो हॉकी में स्वर्ण पदक जीत जाते हैं और उनका काफ़ी नाम हो जाता है, तो उनकी जो एक इच्छा थी कि वो भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएं, वह थोड़ी पीछे छूट जाती है और उसके पीछे एक कारण यह बताया गया, उनका प्रोबेशन पीरियड जो था वो चुन लिए गए थे, लेकिन वो बढ़ा दिया गया था क्योंकि वो बिना इजाज़त लिए ओलंपिक में भाग लेने चले गए थे। JAIPAL SINGH के कुछ विरोधियों ने यह कहानी भी उड़ाई कि शायद वो लंदन में बिना टिकट यात्रा करते हुए पकड़े गए थे, इसलिए उनका प्रोबेशन समय बढ़ा दिया गया था। बहरहाल मैं इस विवाद के बारे में बहुत ही तथ्यात्मक रूप से अभी कुछ नहीं कहूँगा, लेकिन मुख्य बात यह है कि उनके प्रोबेशन के समय को बढ़ा दिया गया। अब प्रोबेशन के समय को बढ़ाने को लेकर इस भेदभाव के कारण JAIPAL SINGH इतने क्षुब्ध हुए कि उन्होंने यह विचार ही त्याग दिया कि वो प्रशासनिक सेवा में जाएंगे। उसके बाद वो एक डच शेल कंपनी में मर्केंटाइल असिस्टेंट बने, जो कि एक बहुत बड़ा पद था, बहुत सम्मानित पद था। उस सम्मानित पद पर उन्होंने काम किया और फिर 1934 में वो गोल्ड कोस्ट, जो कि वर्तमान समय में घाना देश है, वहाँ पर उन्होंने कॉमर्स के शिक्षक के रूप में पढ़ाया। 1937 में वो हिंदुस्तान वापस आ गए और हिंदुस्तान वापस आने के बाद उन्होंने रायपुर के कॉलेज में शिक्षा दी कुछ समय तक। उसके बाद राजस्थान में बीकानेर रियासत में वो एक पद पर रहे और उसके बाद 1938 के आसपास उनसे आदिवासी महासभा के कुछ लोग मिले और उन्होंने उनसे यह आग्रह किया कि वो राजनीति में आएं, आदिवासियों के हितों का प्रतिनिधित्व करें, क्योंकि कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो आदिवासियों के हितों की बात मुखर रूप से खुलकर राष्ट्रीय स्तर की राजनीति पर रख सके। JAIPAL SINGH के साथ बहुत सारी आकर्षक बातें थीं जिस, जिसने कि 1938 में आदिवासी महासभा के अन्य नेताओं को आकर्षित किया। पहले से ही उनका एक स्थापित नाम था, वो धारदार अंग्रेजी में अपनी बातों को रख सकते थे, वो आ, मुद्दों की समझ रखते थे, तो इस लिहाज से उन्होंने JAIPAL SINGH को आमंत्रित किया। यहाँ मैं एक और बात का उल्लेख आपके सामने करना चाहता हूँ। वह बात यह है कि JAIPAL SINGH MUNDA जो थे, जब वो आदिवासी महासभा से जुड़े तो उसके पहले से ही आदिवासी महासभा एक संगठन के रूप में था, अलग-अलग नामों से था। पहले 1860-70 के दशक में ही एक संगठन का गठन हुआ जिसका नाम दिया गया छोटा नागपुर क्रिश्चियन एसोसिएशन। उसके बाद 1915 आते आते तक यह संगठन छोटा नागपुर उन्नति सभा के रूप में सामने आया। फिर समय के साथ इसमें काफ़ी बिखराव भी हुआ और फिर 1937-38 में बहुत सारे जो गुट थे वो एक साथ आए और उन्होंने अखिल भारतीय आदिवासी महासभा का गठन किया और फिर उन्नीस सौ उनतालीस में JAIPAL SINGH इसमें शामिल हुए। JAIPAL SINGH के सामने यह विकल्प भी था कि वो कांग्रेस में शामिल हों, लेकिन उन्होंने इस विकल्प को नहीं माना। कई लोग यह बोलते हैं कि वे बिहार के गवर्नर से मिले और गवर्नर के कहने पर उन्होंने एक अलग राजनीति की शुरुआत की, लेकिन जो मुख्य बात है वह यह कि JAIPAL SINGH को यह समझ में आया कि अगर वो वास्तविक रूप में आदिवासियों की आवाज़ बनना चाहते हैं, उनके मुद्दों को उठाना चाहते हैं, तो उन्हें कांग्रेस से बाहर जाकर राजनीति करने पर ध्यान देना होगा, क्योंकि कांग्रेस के भीतर, खासतौर पर जो बिहार कांग्रेस थी उसके भीतर जो मैदानी इलाकों के या गैर झारखंडी इलाकों के या जो वर्तमान में बिहार है वहाँ के जो नेता थे उनका वर्चस्व था। राजेंद्र प्रसाद एक बहुत बड़े नेता थे और उनको यह लगता था JAIPAL SINGH को कि ये जो बाकी बिहार कांग्रेस के नेता हैं वो कभी भी आदिवासियों के मुद्दे को तरजीह नहीं देंगे। और JAIPAL SINGH जब राजनीति में आए तो उन्होंने बड़े ठोस रूप से आदिवासियों के मुद्दे को उठाना शुरू किया। उन्होंने बाहर से आए लोगों को दिकू की संज्ञा दी, बाहरी लोगों की संज्ञा दी। उन्होंने टाटा के मैनेजमेंट से यह प्रश्न किया कि आखिर उनके यहाँ इतने कम आदिवासी काम क्यों करते हैं, जबकि उनका पूरा जो कारखाना है वह आदिवासी क्षेत्र में स्थित है। और इस तरीके से उन्होंने ऐसे मुद्दे उठाने की शुरुआत की जिसमें वो विशेष रूप से इस बात पर जोर दे रहे थे कि जो आदिवासी हैं उन्हें बेहतर प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए, जो आदिवासी हैं उनके हितों की सुरक्षा होनी चाहिए। और अगर हम JAIPAL SINGH के बाद की राजनीति को देखें तो हम यह पाएंगे कि उनकी राजनीति में कुछ तत्व बड़े प्रमुख रूप से सामने आते हैं। उन्होंने आदिवासी महासभा के नेता के रूप में कांग्रेस का विरोध किया, राजेंद्र प्रसाद का विरोध किया। उन्नीस सौ उनतालीस में ही चौदह जून को उन्होंने राजेंद्र प्रसाद को एक चिट्ठी लिखी जिसमें उन्होंने यह कहा कि आदिवासी महासभा की जो राजनीति है और जो कांग्रेस की राजनीति है दोनों में कोई फ़र्क नहीं है, बल्कि एक हम समरस स्थिति देख सकते हैं। लेकिन आदिवासी महासभा का जो मुख्य जोर है वह इस बात पर है कि आदिवासियों के हितों की सुरक्षा होनी चाहिए, उन्हें बेहतर प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए। राजेंद्र प्रसाद ने तीन जुलाई को इसका जवाब दिया, तीन जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को, और उन्होंने यह कहा कि आदिवासी महासभा कांग्रेस के सामने अपने उम्मीदवार खड़ी कर रही है और फिर आप यह दावा करते हैं, आप मतलब JAIPAL SINGH MUNDA, कि आदिवासी महासभा और कांग्रेस में एक तरह का समरसतापूर्ण संबंध है, तो यह बात कुछ पचने वाली नहीं है। तो हम ये देख सकते हैं कि जो दलों की एक धड़ेबंदी थी वो साफ तौर पर सामने आती है और कांग्रेस ने इस बात की कोशिश की कि JAIPAL SINGH का प्रभाव आदिवासी क्षेत्रों में ना बढ़ पाए। ठक्कर बप्पा जो कि गांधीवादी थे और उन्होंने काफ़ी बड़ा काम किया आदिवासी इलाकों में, बहुत सारे आदिवासियों के भलाई के लिए काम किया, उन्होंने राजेंद्र प्रसाद को यह सुझाव दिया कि कांग्रेस को एक ऐसा सामाजिक संगठन बनाना चाहिए जो कि आदिवासियों के बीच में काम करे, उनकी भलाई के लिए काम करे। तो JAIPAL SINGH MUNDA का जो यह एक आरोप था कि कांग्रेस के नेता, खासतौर पे बिहार कांग्रेस के नेता, यह नहीं चाहते हैं कि आदिवासी महासभा एक मजबूत संगठन के रूप में उभरे, तो उसमें एक तरीके से एक वैधता है। और हम अगर दलीय राजनीति के नज़रिए से इसको देखें तो ये कोई अजीब सी बात भी नहीं है। लेकिन एक समस्या जो jaipal singh munda को थी वो महात्मा गांधी की राजनीति से भी थी। एक तरीके से अहिंसा की जो राजनीति थी उससे भी उनको समस्या थी और उन्हें यह लगता था कि जितने सारे परिवर्तन हैं वो बिना हिंसक तरीकों को अपनाए या बिना गोलबंदी को अपनाए नहीं किए जा सकते हैं और वे अहिंसा के रास्ते को बहुत कारगर नहीं मानते थे। लेकिन उससे आगे जाकर उनकी एक और चिंता थी और उनकी चिंता यह थी कि जिस तरीके के मूल्यों का प्रतिनिधित्व गांधी का विचार करता था या करता है, उन्हें ऐसा लगता था कि ये मूल्य आदिवासियों की जीवन शैली से मेल नहीं खाते हैं। मिसाल के तौर पर गांधी शाकाहार पे जोर देते थे, वे शराबबंदी पे जोर देते थे। तो ये जो दो पहलू हैं वो आम तौर पर आदिवासियों के सामाजिक जीवन का या पारिवारिक जीवन का अभिन्न हिस्सा है। तो इसी आधार पर आ, उन्होंने यानी कि jaipal singh munda ने संविधान सभा में भी शराबबंदी का विरोध किया था, जिसके बारे में हम आगे थोड़े विस्तार से चर्चा करेंगे। बहरहाल जब jaipal singh munda अपनी राजनीति में सक्रिय थे उसी समय, और जब वो सक्रिय हुए थे उसी समय हम देखते हैं कि कांग्रेस का विभाजन होता है और कांग्रेस के विभाजन के बाद जब 1940 में आ, वर्तमान झारखंड का जो रामगढ़ जगह है वहाँ पर कांग्रेस का अधिवेशन हुआ और उस अधिवेशन में jaipal singh munda ने सुभाष चंद्र बोस का समर्थन किया। उनके समर्थन में एक सभा का आयोजन रामगढ़ में ही किया। जब गांधी जी रांची आए तो उन्होंने रांची बंद का आह्वान किया। तो इस तरह की राजनीति उनकी चलती रही, जहां पर उन्होंने जो कांग्रेस का मुख्य नेतृत्व था उसके सामने कांग्रेस से बागी हुए सुभाष चंद्र बोस का साथ दिया। लेकिन 1941 आते आते तक बिल्कुल ही स्थिति बदल जाती है, जहां सुभाष चंद्र बोस आज़ादी की लड़ाई को आगे बढ़ाने के लिए देश से बाहर का रास्ता अख्तियार करने की पूरी योजना पर काम करने लगते हैं। वहीं jaipal singh munda को यह लगता है कि अगर वो अभी अंग्रेज़ों का साथ देते हैं तो अंग्रेज़ उन्हें या उनके इस सपने को पूरा करने में मदद करेंगे कि आदिवासियों का एक पृथक राज्य हो और आदिवासियों की भलाई के लिए खुद आदिवासी फैसला कर पाएँ, यह प्रावधान हो। और इसलिए उन्होंने उन्नीस सौ इकतालीस में जो आदिवासी महासभा का वार्षिक सम्मेलन हुआ वहाँ पर उन्होंने यह कहा कि हमें वर्तमान समय में अंग्रेज़ों का या अंग्रेजी शासन का साथ देना चाहिए। उन्होंने यह भी प्रयास किया कि ज़्यादा से ज़्यादा आदिवासी जो हैं वो सेना में सम्मिलित हों, जिससे कि जो द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा है उसमें अंग्रेज़ों को मदद मिल सके। और फिर जो भारत छोड़ो आंदोलन हुआ उसमें भी उन्होंने भागीदारी नहीं की। jaipal singh munda की राजनीति का जो एक और पहलू सामने आया वो ये कि वो कुछ वर्षों के लिए मुस्लिम लीग के भी नज़दीक गए। मुस्लिम लीग ने भी पाकिस्तान की मांग रख दी थी और ऐसे समय में जो आ, बंगाल के मुस्लिम लीग के नेता थे, उन्हें ऐसा लगता था कि आदिवासियों के बीच में अगर कोई एक ऐसा नेता है जो मुख्य धारा की जो कांग्रेस की राजनीति है उसकी तीखी आलोचना करता है तो वो उसके साथ जुड़ सकते हैं। और JAIPAL SINGH को भी यह लगा कि अगर वो मुस्लिम लीग के साथ एक जुड़ाव कायम करते हैं तो ऐसी स्थिति हो सकती है कि अंग्रेज उनके मांगों पर ज़्यादा ध्यान दें। तो यह नज़दीकी संबंध कुछ वर्षों तक चला, लेकिन जब डायरेक्ट एक्शन की जो पूरी घटना हुई 1946 में, उसके बाद JAIPAL SINGH ने अपने आप को पूरी तरीके से मुस्लिम लीग से दूर कर दिया और उन्होंने यह कहा कि उनकी पार्टी का या उनका मुस्लिम लीग से कोई संबंध नहीं है। और फिर बाद के दौर में उन्होंने बार-बार इस बात पर जोर दिया कि वो एक आ, ऐसे मजबूत भारतीय राष्ट्र की कल्पना करते हैं जहां पर आदिवासियों के हकों की बात हो, जहां पर आदिवासियों के हित की बात हो। अगर हम JAIPAL SINGH के इस दौर की राजनीति को देखें तो हमें कुछ बात बिल्कुल साफ तौर पर देख सकते हैं। जैसे मैंने पहले आपको बताया कि वो एक पृथक आदिवासी अस्मिता की बात कर रहे हैं। आ, दूसरा कि उन्होंने कांग्रेस की जो प्रभुत्वशाली एक राजनीति थी आ, उसका उन्होंने विरोध किया और वो राजनीति प्रभुत्वशाली थी क्योंकि कांग्रेस के नेता यह चाहते थे कि कांग्रेस से अलग कोई और पार्टी उभर कर सामने ना आ सके और इसके लिए JAIPAL SINGH का प्रभाव कम हो आदिवासी इलाकों में, इसके लिए भी वो काम कर रहे थे। और शायद राजनीति स्वाभाविक तौर पर इसी तरीके से काम करती है, हम यह भी कह सकते हैं। हालांकि हमें यह बात याद रखने की ज़रूरत होगी कि JAIPAL SINGH एक हाशिया के समूह से आते थे, उनका जो दल था वो काफ़ी छोटा था, तो ऐसे में उसे पूरी तरीके से प्रभावहीन बनाने की जगह कांग्रेस उसके उनकी मांगों पर ध्यान देते हुए एक साझा मंच बनाने की भी कोशिश JAIPAL SINGH के साथ कर सकती थी। लेकिन शायद कांग्रेस के नेताओं की उम्मीद थी कि पहले वो कांग्रेस में आ जाएं। और तीसरे स्तर पर हमने यह देखा कि वो किस तरीके से गांधीवाद का विरोध करते थे। JAIPAL SINGH की इन तीन बातों के अलावा इस दौर में, यानी कि आज़ादी के पहले के दौर में, जो प्रमुख बात JAIPAL SINGH के पूरे लेखन में या उनके संबोधनों में सामने आती है, वह यह कि वे कभी भी यह नहीं चाहते थे कि आदिवासी अपनी परंपराओं से चिपटे रहें और उनके भीतर नए तरह की सोच ना आए। उन्होंने कोशिश की कि आदिवासी मजदूर अपने आप को यूनियन के रूप में संगठित करें। उन्होंने यह कोशिश की कि जो आदिवासी हैं वो अपने भीतर की कुप्रथाओं से खुद को मुक्त करें। उन्होंने यह कोशिश की और इस बात के लिए अलख जगाने की कोशिश की कि आदिवासी शिक्षा की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा मुड़ें, वे खुद को शिक्षित बनाएं और शिक्षित बनाकर अपने अधिकारों के लिए खुद को गोलबंद करें। तो एक ऐसे मॉडल के रूप में उन्होंने अपने विचार को रखने की कोशिश की जहाँ पर कि आदिवासी खुद अपने जीवन के बारे में, अपने जीवन से जुड़े तमाम पहलुओं के साथ ही साथ उन अपने जीवन को प्रभावित करने वाली नीतियों के बारे में, वन संसाधनों के बारे में फैसला करें, वो किस तरीके से चीज़ें होनी चाहिए वो तय करें और बाहरी लोग जो हैं वो उनके जीवन पर प्रभुत्व कायम ना करें। और इसीलिए जो एक दिकू की अवधारणा उन्होंने दी वह मुख्य रूप से यही थी कि लोग बाहर से आते हैं, आदिवासियों के साथ गुल, को गुलामों जैसा व्यवहार करते हैं और फिर वो यह बात करते हैं कि अंग्रेज इस देश को गुलाम बनाकर रखे हुए हैं। तो उन्हें यह पूरी अवधारणा काफ़ी बनावटी लगती थी, क्योंकि उन्हें लगता था कि जो बिहार से लोग झारखंड में आते हैं या उस समय जो लोग थे वो इसी तरीके से व्यवहार कर रहे थे। बाद के समय में हम देखेंगे कि JAIPAL SINGH की राजनीति किन किन धाराओं से गुजरी, किन किन मोड़ों से होते हुए वो एक ऐसी राजनीति करने की कोशिश कर रहे थे जहां पर आदिवासियों के हक को सुरक्षित रखा जा सके। लेकिन PARAKH के इस अंक में मैं यहीं विराम लूँगा। मेरी पूरी कोशिश यह रही इस अंक में कि मैं आ, आपको JAIPAL SINGH MUNDA की राजनीति के बारे में बताऊं जो आज़ादी के पहले के दौर में थी, उनके जीवन का एक संक्षिप्त परिचय दूं। आ, हम आज़ादी के बाद के दौर की उनकी राजनीति में PARAKH के अगले अंक में विस्तार से बात करेंगे। मुझे यह उम्मीद है कि PARAKH की इस संक्षिप्त चर्चा में आप JAIPAL SINGH MUNDA के जीवन के कुछ पहलुओं को समझ पाए होंगे और उनकी राजनीतिक विचारों या उनकी राजनीतिक यात्रा के कुछ आयामों से परिचित हो पाए होंगे। तो मैं इस अंक को यहीं रोकता हूं। अगले अंक में हम मिलेंगे और JAIPAL SINGH MUNDA के जीवन के कुछ अन्य पहलुओं पर बात करेंगे। नमस्कार।